Hey guys, back to my channel. कैसे हैं आप सब? आज की ये वीडियो DIY soap part two है। इसमें मैंने इसको बनाने का तरीका शेयर किया है और अगर आप बना सकते हैं तो बहुत अच्छी बात है, अगर नहीं बना सकते तो आप इजीली परचेज़ कर सकते हैं कमेंट करके। तीन साल से ज़्यादा हो गया है मुझे ये सोप बनाते हुए और ये बहुत डिमांडेड सोप है। मैं जब भी बनाती हूँ तो सारे मेरे बढ़ जाते हैं। तो अब मैंने सेलिंग पर्पज़ के लिए बनाना शुरू किया है और इसका बेस्ट पार्ट ये है कि कोई भी एज ग्रुप इसे लगा सकता है, मेन विमेन, बड़ों से लेकर के बच्चों तक सबको ये सूट करता है। सबसे पहले मैंने लिकरिज सोप बनाया था क्योंकि ये स्किन लाइटनिंग के लिए है, मेलानिन प्रोडक्शन इंक्रीज़ करता है, wrinkles ट्रीट करता है, प्रीमेच्योर एजिंग रोकता है, स्किन ब्राइटन अप करता है और ब्लेमिशेस फेड करता है। इसमें सारे नेचुरल इंग्रेडिएंट्स मैंने यूज़ किए हैं जैसे goat milk, glycerine, liquorice powder, rice flour, wild turmeric. एक सोप 80 ग्राम्स का है जो कि आपका वन मंथ आराम से चलेगा और इसकी एम आर पी वन फिफ्टी रखी है मैंने। अगर अभी आप परचेज़ करते हैं तो वन ट्वेंटी या हंड्रेड में आपको मिल जाएगा। और ये मैंने टैनिंग के लिए ग्लास स्किन, पिंपल्स और विटामिन सी के Soaps बनाए हैं। इसके रिजल्ट्स भी बहुत अच्छे हैं क्योंकि मैंने खुद इसको पर्सनली यूज़ किया है। उसके बाद मैं रिव्यूज़ आप लोग के साथ शेयर कर रही हूँ। इसमें मैंने वाइल्ड टर्मरिक यूज़ की है, orange peel powder, rice flour, goat milk जो कि डीपली क्लेंस करता है स्किन को, स्किन का बैलेंस इम्प्रूव करता है, मॉइस्चराइज हाइड्रेट करता है। Glycerine एंटी इन्फ्लेमेटरी प्रॉपर्टीज़ होती हैं जो स्किन का मॉइस्चर रिटेन करता है और यूथफुल लुक देता है। राइस फ्लावर ग्लास स्किन के लिए है, जिनको ग्लोइंग स्किन चाहिए उनके लिए ये सोप बहुत अच्छा है। और वाइल्ड टर्मरिक के बेनिफिट्स बहुत सारे हैं क्योंकि ये फेड करता है ब्लेमिशेस को, स्कार्स को, एक्ने ट्रीट करता है, टैन रिमूव करता है, स्किन को ब्राइटन अप करता है, साइंस ऑफ एजिंग रिड्यूस करता है, फेशियल हेयर ग्रोथ को कम करता है, स्किन इन्फेक्शन को हील करता है, स्किन को एक्सफोलिएट करता है डेड skin cells को। आपको इसे दिन में दो बार यूज़ करना है। फेस वॉश के कंपैरिजन में ये बहुत इफेक्टिव है और चीप भी है। वन फिफ्टी में आपका वन मंथ चलेगा ये सोप और विजिबल रिजल्ट आपको वन वीक के अंदर दिखाई देंगे। अगर वीडियो पसंद आई हो या किसी को भी ये परचेज़ करना है अपनी स्किन टाइप के अकॉर्डिंग आप कमेंट कर सकते हैं।
तो।